Hello students, good morning. हमारा previous chapter chapter number five Chitrakoot में भरत। इसके क्वेश्चन आंसर को हम आगे करते हैं पार्ट टू में तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, भरत को अयोध्या नगरी में क्या बदलाव नजर आया और उन्होंने क्या क्या प्रश्न पूछे? तो देखिए, जो भरत है वो जब अपने ननिहाल से लौटकर अयोध्या में आते हैं तो वो देखते हैं कि जो अयोध्या नगरी है उन्हें वो वैसी नहीं लगती जैसी वो छोड़कर गए थे। तो वो कहते हैं कि ये नगर इतना बदला बदला सा है और जो उन्होंने स्वप्न देखा था उसकी जो आशंका थी वो उन्हें नज़र आ रही थी और उनके मन में अजीब अजीब से विचार आ रहे थे। उन्हें अयोध्या की नर्ग सड़कें सूनी लग रही थी, बाग बगीचे उदास थे और वो पूछ रहे थे कि यहाँ के सब लोग कहाँ हैं, कोई पक्षी कलरव क्यों नहीं कर रहे हैं, इतनी चुप्पी क्यों है। इस तरीके के अनेक सवाल उनके मन में चल रहे थे। नेक्स्ट, महाराज दशरथ के विषय में कैकेयी ने भरत को क्या बताया कि पुत्र तुम्हारे पिता वहाँ चले गए हैं जहाँ एक दिन हम सबको जाना है, उनका निधन हो गया है। कैकेयी ने भरत को राजगद्दी पर बैठने के लिए कैसे कहा कि उठो पुत्र, अब अयोध्या का निष्कंटक राज्य, निष्कंटक मीन बिना किसी रुकावट के, यह अब तुम्हारा है, इसको अब तुम संभालो। नेक्स्ट is, Chitrakoot से वापस आते हुए भरत ने राम से क्या मांगा कि जो भरत हैं वो राम से कहते हैं कि अगर अगर आप मेरे साथ वापस नहीं चलेंगे तो मैं भी खाली हाथ नहीं लौटूँगा, मैं मैं आपकी चरण पादुका लेकर जाऊँगा और उन्हें आपका प्रतीक मानकर चौदह वर्ष तक अयोध्या से बाहर रहकर राजकाज करूँगा। कि वो ये कहते हैं कि मैं खुद, आप नहीं चलोगे तो मैं खुद भी खाली हाथ नहीं जाऊँगा और मैं आपकी चरण पादुकाओं को लेकर उन्हें राजगद्दी पर रखकर अयोध्या से बाहर रहकर ही राजकाज को संभालूंगा। नेक्स्ट आपके बहुविकल्पी क्वेश्चंस हैं। भरत ने ननिहाल में क्या देखा? एक बुरा सपना। भरत का ननिहाल कहाँ था? कैकेयी राज। भरत के लिए अयोध्या का राज्य किस प्रकार का है? निष्कंटक। भरत को किसके द्वारा पता चला कि अयोध्या की विपत्ति में मंथरा की प्रमुख भूमिका है? विपत्ति मीन्स जो इतनी बड़ी जो उनके ऊपर मुसीबत आई थी, उसमें था शत्रुघ्न के द्वारा पता चला। भरत चित्रकूट में सबसे पहले किसके आश्रम में पहुंचे? ऋषि भारद्वाज। श्रृंगवेरपुर में भरत का नेतृत्व किसने किया? निषाद राज गुह ने।
भरत किसको साथ लेकर पर्णकुटी की ओर बढ़े? शत्रुघ्न। रघुकुल की परंपरा में राजा कौन होता है? ज्येष्ठ पुत्र। चित्रकूट से भरत क्या लेकर वापस आए थे? चरण पादुका को, श्री राम की। तो स्टूडेंट्स, आज हमारा चैप्टर नंबर फाइव कंप्लीट होता है। तो हम अपने सभी क्वेश्चंस को अपनी फेयर नोटबुक में कंप्लीट कर लेंगे।